Hello guys, welcome to my channel H N classes. तो अगर आप iit jee neet या तो बोर्ड एग्जाम के लिए प्रिपेयर करते हो तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है? क्योंकि ये जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन सिर्फ एक कॉन्सेप्ट से पूछे नहीं गए, मतलब दो तीन कॉन्सेप्ट को मिक्सअप करके पूछे गए, ठीक है? और आप जानते ही हो कि iit neet की जो क्वेश्चंस होते हैं वहाँ पे एक ही कॉन्सेप्ट के ऊपर क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते। वहाँ पे एक्चुअल में क्या करते हैं वो लोग कॉन्सेप्ट्स की मिक्सचर बनाते हैं, उसके बाद उसके ऊपर से क्वेश्चन पूछे पूछते हैं, ठीक है? तो यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट सीखोगे आप, ये कॉन्सेप्ट्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे आपके लिए। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखना और मैं यहाँ पे चीज़ों को एकदम डिटेल्स में बेसिक से समझाऊंगा, ठीक है? तो आप लोग क्वेश्चन को एक बार पढ़ लो, वीडियो को पॉज करो, उसके बाद पढ़ो, ठीक है? और एक चीज़, आप लोग पेपर पेन लेके बैठ जाओ, ठीक है? जब मैं इसको सॉल्व करूँगा आप लोग भी पेपर पेन लेके बैठ जाओ, एकदम आराम से लिखते जाओ चीज़ों को, ठीक है? ओके, तो क्वेश्चन में क्या पूछा कि calculate the voltage needed to balance an oil drop carrying 10 electrons when located between the plates of a capacitor which are 5 millimeter apart. The mass of oil drop is 3 into 10 to the power minus 16 kg, ठीक है? और G की वैल्यू 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर लेने दिया, ठीक है? तो अगर G की वैल्यू 10 नहीं लेने दिया तो आप लोग नहीं ले सकते, आप लोगों को, अ, 9.8 लेना होगा, ठीक है? तो यहाँ पे मेंशन किया 10 लेने के लिए, तो हम लोग 10 ले सकते हैं, ठीक है? तो क्वेश्चन को समझो, यहाँ पे देखो, अ, एक इस तरह से सपोज, अ, एक कैपेसिटर है, ठीक है? तो कैपेसिटर ऐसे ड्रॉ किए जाते हैं। तो यहाँ पे पैरेलल प्लेट कैपेसिटर की बात हो रही है। तो एक्चुअल में कैपेसिटर सेकेंड चैप्टर में है, जो एक है ना potential and capacitance, second chapter class12 physics first part, okay? तो ये है पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, यहाँ पे लिख देता हूँ पैरेलल प्लेट कैपेसिटर। एक्चुअल में तीन टाइप्स के कैपेसिटर होते हैं, एक है सिलिंड्रिकल कैपेसिटर और एक है, अ, स्फेरिकल कैपेसिटर, ठीक है? तो इस कैपेसिटर में एक्चुअल में क्या है, ऊपर की जो ये प्लेट है इस तरह होंगे ये प्लेट्स, ठीक है? तो ये प्लेट्स है, तो ऊपर की जो प्लेट है इसको हमने सपोज पॉजिटिव लिया, तो नीचे की प्लेट क्या होंगे, नेगेटिव, ओके? तो इस तरह होते हैं पैरेलल प्लेट कैपेसिटर। तो आपको क्वेश्चन में क्या बोला कि यहाँ पे एक ऑयल ड्रॉप है, ओके? तो ये जो ऑयल ड्रॉप है, इस ऑयल ड्रॉप की मास कितना दिया गया, आ, मास दिया गया थ्री इंटू, यहाँ पे लिख देता हूँ three into ten to the power minus sixteen kg, ठीक है। तो ऑयल ड्रॉप की मास इतना सा दिया गया, ठीक है। और क्या दिया गया कि ये जो प्लेट्स है, ये दोनों plates separated by a distance of 5 millimetre, ठीक है। तो इतना सा सेपरेशन डिस्टेंस है। और क्या दिया गया कि ये जो ऑयल ड्रॉप है यहाँ पे, आ, 10 इलेक्ट्रॉन्स है, ठीक है। तो यहाँ पे कितना इलेक्ट्रॉन्स बोला गया, 10 electrons, n is equal to 10, number of electrons 10 है। तो आपको क्या बोला गया कि वोल्टेज कितना देना होगा सच that ये ऑयल ड्रॉप यहाँ पे बैलेंस यानी फ्लोट होते रहेंगे, ठीक है। तो एक्चुअल में बैलेंस होने का मीनिंग ये है कि इसको ऊपर भी जाने नहीं देना है, नीचे भी जाने नहीं देना है, इधर उधर मूव नहीं करने देना है, ये जहाँ पे है उसी जगह पे रहने देना है इसको, ठीक है। मतलब बैलेंस करके इसको यहाँ पे रखना है। तो बैलेंस करके रखने के लिए इसको, इस ऑयल ड्रॉप को हमें कितना वोल्टेज यानी कितना पोटेंशियल देना होगा वो पूछा। बेसिकली we की वैल्यू पूछा, वी कितना होंगे वो पूछा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में आप देख पा रहे हो यहाँ पे वोल्टेज के कॉन्सेप्ट यूज हो रहे हैं जो आपको सेकंड चैप्टर में मिलेंगे, ठीक है। और यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट यूज होंगे क्योंकि एन है, एन मतलब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो क्वांटाइजेशन में एक जो फॉर्मूला मिला था, आ, Q is equal to N E, ठीक है। तो एन ई, तो E is the charge of electron and ये एन क्या है, number of electron, Q charge of electron, uh, sorry Q is the total charge, ठीक है। तो ये जो फॉर्मूला है ये क्वांटाइजेशन जब पढ़े थे फर्स्ट चैप्टर में वहाँ पे मिला था। और क्या मिलेंगे यहाँ पे, एक चीज़ जो फर्स्ट चैप्टर में एक रिलेशन पढ़े थे, रिलेशन कौन सी थी, F is equal to Q E. तो इलेक्ट्रिक फील्ड और जो electrostatic फोर्स दोनों के बीच में जो ये रिलेशन है, तो ये रिलेशन भी इस क्वेश्चन में यूज होंगे। तो आप बेसिकली देख पा रहे हो कि दो तीन कॉन्सेप्ट की यहाँ पे मिक्सर किया जा रहा है, ठीक है। लेकिन डरने का कुछ है नहीं, यहाँ पे एकदम मैं डिटेल्स में समझा दूंगा बेसिक से, तो देखो आराम से क्या ही है, ठीक है, ओके। तो देखो ध्यान से, ये जो कैपेसिटर है, कैपेसिटर की जो पॉजिटिव प्लेट है वहाँ से इलेक्ट्रिक फील्ड फ्लो होंगे, किस डायरेक्शन में, टुवर्ड्स नेगेटिव। तो ये पॉजिटिव है, towards negative electric field flow होंगे, ठीक है। तो इस तरह ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड आ रहा है, ओके। तो देखो वही ना कि पॉजिटिव चार्ज से always electric field move out होंगे और जो नेगेटिव चार्ज है वहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड एंटर करेंगे, ठीक है। ये बेसिक कॉन्सेप्ट है। अगर इसके पास इलेक्ट्रॉन है, कितना इलेक्ट्रॉन है इसके पास, 10 इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो अगर इसके पास इलेक्ट्रॉन है तो ये ऑब्वियसली नेगेटिवली चार्ज होंगे, है कि नहीं बोलो। तो इलेक्ट्रॉन होंगे तो ये नेगेटिवली चार्ज होंगे। तो हमें एक कॉन्सेप्ट मालूम है, सपोज एक इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड में इलेक्ट्रॉन रखा गया, या तो इलेक्ट्रिक फील्ड में अगर सपोज नेगेटिव चार्ज है तो वो चार्ज इस डायरेक्शन में मूव करेंगे, तो बेसिकली इसके ऊपर इस डायरेक्शन में एक फोर्स लगेंगे। अगर पॉजिटिव चार्ज हुआ तो कौन सी डायरेक्शन में? इस डायरेक्शन में एक फोर्स लगेंगे, ठीक है। ये बेसिक कॉन्सेप्ट है। तो देखो यहाँ पे जो ये चार्ज है, मतलब ये जो ऑयल ड्रॉप है, इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है। क्यों? क्योंकि इसके पास 10 इलेक्ट्रॉन्स है, ये 10 इलेक्ट्रॉन्स कैरी कर रहे हैं, ठीक है। तो ये नेगेटिव चार्ज है, तो नेगेटिव चार्ज को अपने क्या किया, इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा। अभी क्या होंगे इसका, ये मूव करेंगे इस डायरेक्शन में, है कि नहीं? क्यों? क्योंकि इस डायरेक्शन में एक फोर्स लगेंगे इस, अ, ऑयल ड्रॉप के ऊपर, क्योंकि ये नेगेटिवली चार्ज है। वही कॉन्सेप्ट। तो ये जो फोर्स है इसको सपोज बोला F, तो F को हम लिख सकते हैं क्यू ई, ये जानते हैं हम लोग, है कि नहीं? तो यही फॉर्मूला फर्स्ट चैप्टर में मिला था हमें। ओके, तो अभी देखो ये जो चार्ज है या तो ये जो ऑयल ड्रॉप है इसके ऊपर नीचे भी एक फोर्स लग रहे होंगे। क्यों? क्योंकि ग्रेविटी इसको खींच रहे होंगे ना downward with some force M G, क्योंकि इसके पास मास है। मास कितना, इतना सा दे के रखा हमें, है कि नहीं? तो अगर इस ऑयल ड्रॉप को यहाँ पे बैलेंस करके रखना है तो क्या होना होगा, ये दोनों फोर्सेस को सेम होना होगा, ठीक है। तो अगर सेम होंगे तो ये ऑयल ड्रॉप क्या होंगे, यहाँ पे बीच में बैलेंस यानी फ्लोट होते रहेंगे। ओके, तो हम अभी क्या लिख सकते हैं इस कंडीशन से, टू मेक इट बैलेंस हम लिख, लिख सकते हैं कि ये जो फोर्स है Q E this must be equal to M G, ठीक है। देखो एक बार ये लिख सकते हैं कि नहीं? तो अगर इसको यहाँ पे बैलेंस रखना है तो ये फोर्स जितना होंगे ये फोर्स भी उतना ही होना होगा, ठीक है। अदरवाइज क्या होंगे, ये इधर उधर मूव करने लगेंगे, है कि नहीं? अगर दोनों इक्वल होंगे तो ये यहाँ पे बैलेंस रहेंगे। ये बेसिक चीज़ें आप लोग जानते हो। ओके, तो अभी देखो यहाँ पे जो m है, m की वैल्यू दिया, g की वैल्यू दे के रखा, e की वैल्यू हमें दिया कि नहीं, e की वैल्यू हमें नहीं दिया गया। और यहाँ पे जो इसके चार्ज है वो चार्ज भी नहीं दिया गया, लेकिन हमें क्या दिया गया, इसके पास कितना इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो दिया गया, है कि नहीं? यस, तो आप लोग चार्ज को निकाल सकते हो, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन का, तो यहाँ पे मैं निकाल देता हूँ, देखो एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज कितना होता है, 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb, ठीक है। तो N E is equal to मतलब 10 इलेक्ट्रॉन्स की चार्ज कितना होंगे, यहाँ पे लिख देते हैं, तो N E 10 into this much. Okay, तो आंसर क्या लिखोगे, आंसर लिखोगे 1.6 into ten to the power minus eighteen coulomb, ठीक है। तो टोटल चार्ज इस बॉडी में, इस ऑयल ड्रॉप में कितना है, इतना सा है, ठीक है।
तो अभी क्या करोगे, अभी यहाँ पे Q की वैल्यू लिखोगे और E की वैल्यू हमें नहीं पता है, यस नहीं पता है। तो E की वैल्यू निकालने के लिए सेकेंड चैप्टर में एक रिलेशन है पोटेंशियल डिफरेंस और इलेक्ट्रिक फील्ड का, ठीक है। तो एक्चुअल में वो जो रिलेशन है वो रिलेशन ऐसे लिखे जाते हैं, dV is equal to minus E dot D R, ठीक है। तो ये एक्चुअल रिलेशन है। तो D R is this distance. अभी देखो ये जो डी आर है मतलब इलेक्ट्-, ये जो, अ, बॉडी है, ये जो ऑयल ड्रॉप है, ये इस डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, तो डी आर की जो डायरेक्शन होंगे ये होंगे, ठीक है। तो ये है डी आर की डायरेक्शन। और जो इलेक्ट्रिक फील्ड है इसकी डायरेक्शन कौन सी है, ये है डाउनवर्ड है कि नहीं। तो बेसिकली इलेक्ट्रिक फील्ड और डी आर की डायरेक्शन अपोजिट है। तो अगर डायरेक्शन अपोजिट होंगे तो दोनों के बीच में एंगल कितना होंगे, ऑब्वियसली दोनों के बीच में एंगल कितना होंगे, आ, 180 डिग्री। तो यहाँ पे देखो डॉट प्रोडक्ट को जब हटाओगे तो क्या मिलेंगे, E D R cos theta, ठीक है। तो ये थीटा क्या है, angle between E and D R, okay. एक चीज देखो यहाँ पे मैं समझा देता हूँ। तो ये वेक्टर है इस डायरेक्शन में, सपोज ये है कुछ वेक्टर, ये भी एक वेक्टर है, बी वेक्टर मान लो, तो दोनों के बीच में एंगल कितना है, 90 है। तो जब इस तरह ऐसे मूव किया तो दोनों के बीच में एंगल 30 डिग्री हुआ। तो इस डायरेक्शन में आप देख पा रहे हो दोनों के बीच में एंगल कितना है, 0 है। तो सेम डायरेक्शन में होने से एंगल कितना होंगे, 0 होते हैं, ठीक है। तो अभी 90 है, ऐसे आ रहा है, ऐसे आ रहे हैं ना, तो अभी दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में है, तो ऑपोजिट डायरेक्शन में होंगे तो दोनों के बीच में एंगल कितना होंगे, 180 डिग्री, ठीक है। इस तरह याद रखे जाते हैं, ठीक है। तो किसी को अगर समझना है आप इस तरह ऐसे एग्जाम्पल लेकर समझा सकते हो। तो देखो ये जो ई एंड डी आर है दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में है, ई की डायरेक्शन डाउनवर्ड, डी आर की डायरेक्शन अपवर्ड। तो डी आर कैसे मिला अपवर्ड, क्योंकि ये इस डायरेक्शन में मूव कर रहे करेंगे, क्योंकि इस डायरेक्शन में फोर्स लगेंगे इसके पास, है कि नहीं। तो दोनों की डायरेक्शन क्योंकि ऑपोजिट है तो हम दोनों के बीच में जो एंगल है उसको लिख सकते हैं कितना, 180 डिग्री, है कि नहीं, यस। तो कॉस 180 की वैल्यू कितना है, माइनस वन, है ना। तो कॉस 180 ये साइड नहीं आ रहा है, ओके। तो आप लिख सकते हो कि dV is equal to minus E D R cos 180 के वैल्यू माइनस वन। तो माइनस माइनस कैंसिल होके ये हो जाएंगे। तो यहाँ से आप लिख सकते हो E is equal to D V by D R, ठीक है। तो डी आर कौन सी डिस्टेंस है, D R is this distance और दिस लेंथ, ठीक है, जिसको हमने 5 मिलीमीटर क्वेश्चन में दिया गया, ठीक है। तो इस 5 मिलीमीटर को आप लोग लिख सकते हो, जो मीटर में लिखोगे ना, 5 into ten to the power minus three metre, है ना, या तो आप इसे ऐसे भी लिख सकते हो, we by are भी लिख सकते हो, क्या ये, ठीक है। तो देखो E is equal to V by R हमें मिला। यहाँ पे ये जो फॉर्मूला है, इस फॉर्मूला पे हम लोग लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं बोलो, Q into E, है ना। तो E की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, Q into E की जगह पे हम लिख सकते हैं V by R is equal to M C, ठीक है। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं V is equal to how much, M G R by Q, ठीक है कि नहीं। देखो इजी है यहाँ तक, यस। तो यहाँ पे आप बेसिकली देख पा रहे हो कितना कॉन्सेप्ट्स की मिक्सअप हो रहा है, ठीक है। फर्स्ट चैप्टर से जो कॉन्सेप्ट लिया गया, ये, ये कहाँ से लिया, क्वांटाइजेशन से, ठीक है। Q is equal to N A, first chapter quantization. तो ये तो कैपेसिटर है सेकंड चैप्टर, है ना, यस। और यहाँ पे ये जो हमने किया ये कहाँ से लिया गया, ये जो relation between potential and electric field है, ओके, ये भी सेकंड चैप्टर में मिलेंगे आपको, ठीक है, ओके। तो अभी क्या करोगे, आपको यहाँ पे वैल्यूज को पुट करना है और आंसर निकालना है, इजी, ठीक है। इसको मिटा देता हूँ मैं। यहाँ पे ये जो, ये जो Q है, ये Q की वैल्यू कितना आया, इतना आया, ठीक है, ये Q की वैल्यू है। आप लोग पॉज करते जाना और लिखते जाना, ठीक है, ओके। तो V is equal to कितना आया, M G R by Q, ठीक है। तो M मतलब कितना दिया गया था, हाँ कितना दिया था मैं भी भूल गया, देखो, हाँ three into three into ten to the power minus sixteen K G, और जी की वैल्यू टेन, और आर कितना फाइव इंटू, ये है ना R five into ten to the power minus three metre. तो कैपेसिटर की जो प्लेट्स है, प्लेट्स के बीच में जो डिस्टेंस है वो है आर, ठीक है। तो अभी क्यू कितना है, क्यू तो हमने निकाला ये है ना 1.6 point six into ten to the power minus eighteen, ठीक है यहाँ तक। तो अभी कैलकुलेट करना है सिंपल, तो लिखो थ्री इंटू ये जो है फाइव फाइव को लिखा और नीचे 1.6 को लिखा, ठीक है। तो ये ten to the power minus sixteen और ये कितना माइनस थ्री, ये माइनस नाइनटीन होंगे और माइनस नाइनटीन यहाँ पे टेन है, तो कितना होंगे ten to the power minus eighteen होंगे, और नीचे कितना है ten to the power minus eighteen, ठीक है। तो ये कट जाएंगे, कैंसिल होंगे, है कि नहीं, यस। तो अभी आप यहाँ पे लिख सकते हो three into five is fifteen, है ना, और यहाँ पे 1.6। और एक चीज़ देखो, इस टाइप की जो प्रॉब्लम होती है इसको कैलकुलेट करने के लिए आप लोग क्या करोगे, डेसिमल को हटाओगे पहले, ठीक है। तो यहाँ पे 10 मल्टीप्लाई करो, नीचे भी करना होगा, है ना। तो कितना आएंगे 150 बाई 16, ठीक है। इसको करो टू एट जा सिक्सटीन, और फिर यहाँ पे कितना आएंगे 75, ठीक है। तो इसको जब कैलकुलेट करोगे कितना आएंगे 9.3, ठीक है, इतना सा आ जाएंगे। आ, फिर क्या आएंगे, यहाँ पे लिख सकते हो आप 7 और फिर यहाँ पे 5 लिख सकते हो, ठीक है। तो इतना सा ये वैल्यू होंगे पोटेंशियल की, ठीक है। तो V is equal to कितना आएंगे 9.375 वोल्ट, ठीक है। तो मैं इसको एक बार, आ, चेक कर लेता हूँ करेक्ट है कि नहीं। हाँ करेक्ट है, ठीक है। तो आया समझ में? यस, इजी है, मतलब टफ तो है नहीं, लेकिन कॉन्सेप्ट्स को पकड़ में रखना है, ठीक है। तो तब कर लोगे, आसान है, है ना। तो इस तरह की क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में भी पूछे जाते हैं, कर पाओगे आप लोग अभी, है ना। ओके, तो अगर आप लोगों को समझ में आया, एक काम करना है, क्या करना है, हाँ समझदार हो आप, ठीक है। ओके, दोस्तों को शेयर भी करना, ठीक है। Thank you, okay.